दोस्तों आज मैं एक नई कहानी आप लोगों को सुनाता हूं जिसका शिर्षक है आखिर अंतर रही गया बत्वन में जब हम रेल के सावारी करते थे माघड़ से क्षाना बनाra ले जाती से प्रेइल में जब हम कुछ लोगा को खाना खरीद कर खाते देखते तो बड़ा अमन करता था हम भी खरीद कर खाएं ₹ Nep Up фотограф क हम प्ड़ा अमेजी लोगी अिस तो अ से खर्च कर सकते हैं हम नहीं बड़ा मन मायूस होता है बड़े होकर देखा जब हम खाना खरीद कर खा रहे हैं तो वो लोग घर का बोजन लाकर खा रहे हैं सास्ट के लिए आखिर अंकर रही गया पत्पन में खेलते खेलते जब हमारी पत्लून गुटनों के पास फट जाती थी मां बड़ी ही कारीगरी से उसे रफू कर देती थी और हम बड़े मायूस और दुखी मन से उसे पहनते थे उट्ते बैठते वो रफू वाला हिस्सा ढख लेते थे बड़े ओकर देखा वो लोग घुटनों के पास फटे हुए पतलून महेंगे दामों में बड़े दुकानों से खरीद कर पहन रहे हैं यहां भी दोस्तों आखिर अंपर रही गया है बश्पन में पिताई जी ने बड़ी मुश्किल से साइकेल खरीद के दी तब स्कूटर पर जाते थे और मेरा बड़ा मन करता था कि मैं भी स्कूटर चलाओ जब हमने स्कूटर खरीदा तो भार की सवारी करने लगे और जब तक हमने मारूती खरीदी तो वह BMW पर जाते हुए दिखे दोस्तों आखिर अंतर रही गया और हमने जब रेटायर्मेंट का प कि लिए आखिर अंतर रहे गया सुंट YES हर हाल में हर समय यह अंतर रहेगा दोस्तों अंतर सतत है संातन है सदा सर्वदा रहेगा कभी वेक्ति और दोर्थितियां एक जैसे नहीं हो सकती इसलिए इसलिए जिस हाल में हो जैसे हो प्रसन रहें कहीं ऐसा ना हो कल की सोचते सोचते आज को ही खोदें जिसने भी ये कहाने लिखी है दोस्तों मैं उनका दिल से आभार प्रगट करता हूँ कहानी कैसी लगी अगर पसंद आई दोस्तों तो शेर लाइक और सब्सक्राइब जिरूब करें दोस्तों मैं सुनी शर्मा आपका दोस्त आपसे लेता हूँ इजाज़त जल्द मिलते हैं एक नई कहानी के साथ नमस्कार